मेरे प्यारे बच्चों, आज हम लोग urea cycle को समझेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। एक्चुअली urea cycle एक ऐसा cycle है जिसके वजह से यूरिया बनती है। अगर मैं डेफिनेशन की बातें करूं, the urea cycle is a cycle of biochemical reactions that produces urea from ammonia. Urea cycle को हम ऑर्निथाइन cycle भी कहते हैं। यूरिया एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। यूरिया हमारे लीवर पे बनते हैं, फिर वो किडनी को चले जाते हैं ताकि एक्सक्रीशन के थ्रू बाहर निकल जाए। It was discovered by Hans Krebs and Kurt Henseleit in 1932, hence it is known as Krebs Henseleit cycle. Actually में ये urea cycle लीवर पे होती है। लीवर के आधे पार्ट माइटोकॉन्ड्रियल में होती है और आधे पार्ट साइटोसोल में होती है। Urea cycle के पांच steps होते हैं और इन पांच steps में पांच एंजाइम वर्क करते हैं। दो एंजाइम जो होती है माइटोकॉन्ड्रिया में होती है और बाकी जो एंजाइम होंगे वो साइटोसोल के अंदर प्रेजेंट होते हैं। अब डिटेल्स में urea cycle को समझते हैं। पहले जो steps होती है that is the synthesis of carbamoyl phosphate, second one that is the formation of citrulline, third step synthesis of argininosuccinate, fourth step cleavage of argininosuccinate, fifth one that is formation of urea. सबसे पहले समझते हैं सिंथेसिस ऑफ कार्बामोइल फॉस्फेट्स। इसमें क्या होती है, अमोनियम आयन कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कंडेंस होके वो बनाते हैं carbamoyl phosphate by the help of enzyme carbamoyl phosphate synthase one. इस दौरान क्या होती है, एन एसिटाइल ग्लूटामेट की भी रिक्वायरमेंट होती है और साथ में टू ए टी पी की ज़रूरत पड़ती है, जो आगे जाके हमको दो ए डी पी क्या होते हैं बाहर निकलते हुए दिखते हैं। Next steps is the formation of citrulline. यहाँ पे हम देखते हैं कि जो सिट्रुलिन है किस तरह से बनते हैं। तो इसमें क्या होते हैं, जो कार्बामोइल फॉस्फेट हैं जो हमको फर्स्ट टाइम मिले थे वो अब क्या करेंगे, ऑर्निथाइन के साथ कंडेंस हो जाएंगे, आपस में मिल जाएंगे in the presence of enzyme ornithine transcarbamoylase, जिसके दौरान सिट्रुलिन बनते हैं। Next steps is the synthesis of argininosuccinate. अब क्या होती है, सिट्रुलिन जो है अस्पार्टेट के साथ कंडेंस होके वो बनाती हैं argininosuccinate in the presence of enzyme argininosuccinate synthase.
इस दौरान एटीपी की ज़रूरत पड़ती है। Next step is the cleavage of argininosuccinate. अब इसमें क्या होती है, जो आर्जिनोसुसाइनेट हैं वो दो टुकड़ों में टूट जाते हैं by the help of enzyme argininosuccinase, जिसके द्वारा हमें आर्जिनाइन और फ्यूमरेट मिलती है। Last step is the formation of urea. यहाँ पे क्या होती है, आर्जिनाइन जो होते हैं वो दो टुकड़ों में टूट जाते हैं by the help of enzyme arginase. एक होती है यूरिया और एक होती है ऑर्निथाइन। अब जो हमें ऑर्निथाइन मिले हैं वो क्या होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया में चले जाते हैं ताकि urea cycle को रीयूज़ कर सकें। मेरे प्यारे बच्चों, आज हम लोगों ने सीखा कि किस तरह से urea cycle की वजह से यूरिया बनती है। मेरे प्यारे बच्चों, मुझे एक वीडियो बनाने में काफ़ी वक्त लग जाता है, तो please like, comment, share and subscribe करें।